फिल्म इंडस्ट्री में काम करने वाले एक यंग Actor ने ली खुद की जान। लॉकडाउन के दौरान Actor के पास काम नहीं था, फिनेंशियली टूट गया था और लॉकडाउन के कुछ ही समय पहले Actor ने एक टू व्हीलर ली थी और उसके लिए ही एक लोन लिया था। ये लोन Actor नहीं चुका पा रहा था और इसके ऊपर केस हो गया। कैसे इस केस से निपटे, कहाँ से पैसा लाकर लोन चुकाए, इन बातों के सल्यूशन नहीं थे। तब इस Actor को सूझा कि क्यों ना मैं अपने आप को ही ख़त्म कर दूं कि मेरी सारी प्रॉब्लम्स ही ख़त्म हो जाएगी। और ऐसा सोचकर इस 26 साल के Actor ने अपनी जान ले ली। मुंबई के नाला सोपारा में एक कमरे में राहुल सकपाल नाम का ये Actor अकेला रहा करता था। इस Actor ने आज अपने ही कमरे में फांसी का फंदा लगाकर आत्महत्या कर ली। पड़ोसियों से और जान पहचान वालों से जब पूछने की कोशिश की तो पता चला कि थिएटर में कुछ प्लेज में काम कर चुका है और टीवी सीरियल्स में छोटे-मोटे रोल्स कर चुका है। राहुल के कमरे से पुलिस को एक सुसाइड नोट मिला है और इस नोट में राहुल ने पूरी स्थिति बयां की कि कैसे उसने एक टू व्हीलर ली, लेकिन लॉकडाउन के दौरान जब काम नहीं था तो टू व्हीलर लेने के लिए जो लोन लिया था वो लोन नहीं चुका पाया और नहीं चुका पाने के कारण किश्तें, ब्याज सब जुड़ गया और कंपनी जो फाइनेंस कंपनी थी उसने केस कर दिया। राहुल के पास कोई सोल्यूशन नहीं था, इसीलिए राहुल ने सुसाइड कर लिया। जिंदगी में अगर पॉजिटिव सोच होती है ना, तो वो सोच आपको इस तरह की प्रॉब्लम से उभरने में बहुत मदद करती है। ऐसा नहीं है कि लोगों की लाइफ में प्रॉब्लम्स नहीं होती है। जैसी प्रॉब्लम से राहुल गुजरे हैं वैसी कई बड़ी प्रॉब्लम से लोग गुजरे हैं और उन प्रॉब्लम्स को उन्होंने फेस करके उस बुरे वक्त को पार किया है। तब दुनिया खिलाफ होती है, तब लोग ताने मारते हैं, जो काम आप करते हैं वो गलत होता है। कहते कि वो एक काल का समय आता है, इंसान ने वो समय निकाल लिया तो वो अपने आप पर जीत हासिल कर लेता है। और ज़िंदगी है ही ऐसी, कभी प्रॉब्लम्स तो कभी खुशियाँ। जैसे हम खुशियों को अपनाते हैं, खुश रहते हैं, वैसे ही प्रॉब्लम्स भी उन खुशियों के साथ आती है, उनसे भी डील करना ज़रूरी है। ऐसे भाग नहीं सकते।